नमस्कार दोस्तो स्वागत है आप सभी का आज के इस वीडियो में दोस्तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सौराज टेक्टर सीरीज में आज का जो वीडियो आपको होने वाला है और ट्रेक्टर की जो हाइट है वो पहले से ज़्यादा उची कर दी गई है और काफी बड़ा लग रहा है ट्रेक्टर देखने में पहले से आप देख सकते हैं इस तरह से आप पूरा आपको देखने को मिलेगा पहले से 6 साल की वारांटी जी कर दी गई है बात करें दोस्तों स्टेक्टर के इंजन के बारे में आपको तीन सिलंडर का 50 HP के अब जाता है लगबग बावन एच्पी निकाल कर देता है लेकिन आपको जो आर्सी में मिलेगा वो लगब पचाशाश फी मिलेगा लेकिन ये पा सब्सक्राइब के सांथ पूरा सेटब एक इया जो सबसे पहले यह देखेंगे एर फिल्टर आपको दे रखा एक जिसमें जो हवा होती हो तीन करके पर जो क्लीन हवा होती है और 99 पर लाइफ का एख ज्यादा हो जाती है आगे से अगर देखेंगे तो आपको यहां पे 15 स्प इसमें आपको देखने को मिल जाता है अब अगर देखेंगे तो यहां पर आप देख सकते हैं तो आगे के टायस हैं वो साथ-पचास-सोला के और जो पीछे के टायस है वो सोले नो-ठाइस के आपको देखने को मिल जाते हैं एक आगे से चलते हैं तो आगे से देखें कि कैसा कुछ इसमें बदलाव यह तो इसके तो कफी जदा जो इसका पहले हाइट था वह लुग बगा ने खाल से 8-10 न कीज फैमी अपको रड़का नैयák चलते है now值 है का यह था है क्छी मिरनलनला हो का इसमें आ घ्रस LAUDE कुछ लोग यहां पर जो जाली दे रखी दोस्तों यहां पर LED जो है वो company से नहीं आती है आप चाहें तो अलग से accessory का पार्ट है वो आप इसमें लगवा सकते हैं LED यहां पर यहां पर यह दो जाली निकाल करके LED आप लगवा सकते हैं इसके हम बोनट को उपन करके देखेंगे जो की overflow reservoir के साथ आपको देखने को मिल जाता है इधर से थोड़ा दिखाएंगे तो watercool detector है तो इसमें आपको coolant का box यहां पर दे रखा है और यह आपको काफी बड़ा आपको अल्टिनेटर दे रखा है डवल आपको pump दे रखेंगे दोस्तों इसमें अच्छी बात क्या है कि u अच्री का एफ आपको तो इसमें आपको दे रखाएंगे और शालनसार ह्थ वो ही पशOM दोस्तों पसंद महीं आता है क्योंकि 2 इसकी जो अवाज है वो पहले से कुछ बदली हुई है तो कुछ लोग क्या करते हैं इस silencer को निकाल करके वही same silencer पहले वाल लगा लेते हैं अपनी अपनी च्वाई से अपना थोड़ा सब वह है लेकिन वैसे तो company जो भी करती है वो कुछ अच्छा ही करती है तो इसमें जाली heat guard प्रॉपर लगा वैसे आप उसको कमिया जादा कर सकते हैं और इधर से दोस्तों देखेंगे तो कोछ इसतरा का लोग को देखने को मिल जाएगा वही आपको सौराज 855 FE 15 स्पीड का स्ठीकर रिवर्स पीडिग का स्टीकर आपको देखने को मिल जाएगा तो मैं एक बार ड्राइवर सीट प पर पूंच सकते हैं जो ड्राइविंग लाएन दोस्तों बहुत ही ज्यादा कमफर्टेवल है आपको कोई भी असुबीदा नी होने बाली ट्रक्र को चलाते समय सीट को भी आप उपर नीचे कर सकते हैं वैसा सीट बहुत अराम से आप तो दोनों की दोनों जो जो लीवर है अपर प्रेटर का टेमपरेचर इंडियोनल का प्रैसर आर पीम कितने घंटे चला हुआ सारी इंफोमेशन आपको इसमें देख सकते हैं फ्यूल मीटर दे रखा है और जो लाइट्स की गंट्रोल है यहां पर आपको दे रखिए हैं यहां से कर सकते हैं उसके अलाबा यहां यहां पर आपको दे रखा है, stopper यहां पर दे रखा है, parking light यहां पर आपको दे रखी है, उसके अलाबा अगर बात करें दोस्तों इसके gear box के बारे में, तो इसके सबसे पहले बात करते हैं, right side में क्या कुछ मिलता है, तो जो brakes हमें मिल जाते हैं, वो तेल में डूबे हुए multi- neutral, यह दे रखा है, तो इस तरह के से आपको दोस्तों, partial constant mass का 12 forward में और 3 reverse का partial constant mass का gear box आपको देखने को मिल जाता है, तो दोस्तों यहां से गर देखेंगे, तो इस तरह से आपको पूरा नीचे का इसका platform देखने को मिल जाएगा, और clutch यहां जो दे रखा है, यह वाला जो clutch यह 257 और 11 2023 model tractor है, पुरा last month का, उसके अलाबा यहां पर देखेंगे, तो position draft control lever आपको यहां पर दे रखेंगे, जिनसे आपने implement की जो गहराई है, उसको आप set कर सकते हैं, पूरी, कितने पी आपको रखना है, और mobile को चार्ज करने के लिए यहां पर दे रखा है, charging pocket, जिसमे अपने 12 volt का charging point दे रखा है, mobile को चार्ज कर सकते हैं, उसके अलाबा यह दे रखा है, यह auxiliary lever आपको दे रखा है, जिससे पीछे को implement आप प्लाव चला रखें, या आप computer माजा चलाते हैं, या कोई भी power pressure hero चलाते हैं, तो वो इससे आप operate कर सकते हैं, तो यह हो गया, दोस्तों अब जो है, सौराज काफी काम कर रहे है, साइट सेफ गेरवाक्स में, तो काफी कामयाब टेक्टर है, यह 855, साइट सेफ गेरवाक्स में भी, पूरा देख सकते हैं, इस तरह से कुछ आपको लुक देखने को मिल जाएगा, और इसमें आपको यहाँ पे फुट रेस्ट भ के बारे में पीछे सा कुछ कैसा देखने को मिलता है, तो देखेंगे तो ऐसा आपको लुक पूरा देखने को मिल जाएगा, यहाँ पे आपको यह वर्किंग लाइट दे रखी है, जिसको अपने यूज के लिए आप यूज कर सकते हैं, यह पे पीछे इसका अनॉफ कर दे दे रखेंगे, आपको अगले देखने को लगवानिक जाहत नहीं है, आप ट्रक्टर को लेकर जाओ और अगले देखने को चलाना है आप अराम से चलाओ, यह जो दे रखा है दोस्तों इसकी मदद से आप अकेले ही किसी भी इंप्लिमेंट को जोड सकते हैं, जैसे आप मने कल्टिवेटर जोड रहे हैं, और आपको उठाना है, तो वहां तक आपको हाथ नहीं पहुंचेगा, तो इसको खोल करके, आप जब चक्टर स्टार्ट होगा, तो इसको बीचे निकाल के, और इसको उपनीचे करेंगा, तो यह भी उपनीचे आपका हो जाएगा, पुरा ल नहीं है, सारा जो सेटेप बहुत तगड़ा है, और बहुत ही बैतरीन है, अगर बात करने, इसके बारे में तो पूरा रियर अक्सल दे रखा है, पीछे से अवाज का कोई टेंचन नहीं है, किसी भी तरह की आवाज आपको देखने को मिलेगी, बागी किसी भी तरह की कोई बाज और देखने को नहीं मिलेगी, थ्री पॉइंट सेंजिंग है, पूरा ADDC टाइप का अच्छा सेंजिंग आपको उसमें प्रवाइड किया गया है, यहाँ पर टोप लिंक दे रखी, टोप लिंक होल्डर आपको दे रखा है, यहाँ पर टूल वोक्स दे रखा है, कोई करके पूरी जानकारी ले सकते हैं, बात करें इसके ओन रोड प्राइज के बारे में, तो लगबग 8,70,80,000 में आप इस रेक्टर को गवन रोड घर लेके जा सकते हैं, बाकी का और अधिक जानकारी चाहिए, तो आप नमबर दे रखा है, उसमें बात कर सकते हैं, और पूर झाल